Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे SSC GD exam को लेकर, किस तरीके से आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करें और आप लोगों का जो स्टडी प्लान है वो क्या होना चाहिए, कौन सी बुक आपके पास होना चाहिए अगर आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं। दोस्तों, ऐसी यूट्यूब पर हजारों वीडियोस मिल जाएंगी जो आप लोगों को इस एग्ज़ाम के बारे में गाइड कर रही होंगी, लेकिन ये आपको मालूम होना चाहिए कि आपको किस तरीके से तैयारी करनी है और आपको किससे पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। दोस्तों, दो तीन तरीके के स्टूडेंट होते हैं। एक होता है मोस्ट कंफ्यूज्ड, एक होता है कंफ्यूज्ड और एक होता है well prepared student. Most confuse जिसको आखिरी दिन तक यह नहीं पता होगा क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और किससे पढ़ना है। कंफ्यूज्ड जो बस उलझा रहता है, आज मैं इस टीचर से पढ़ूंगा, आज उस टीचर से पढ़ूंगा और कल मैं किसी तीसरे टीचर से पढ़ रहा हूंगा। और एक आता है well prepared student. Well prepared student कौन सा है? जिसको यह पता है कि मुझे अपनी तैयारी किस टीचर से करनी है, मुझे किन बुक्स को पढ़ना है और कैसे पढ़कर मुझे सिलेक्शन मिलेगा। आप भी वेल प्रिपेयर्ड स्टूडेंट्स की टीम में आ सकते हैं, वेल प्रिपेयर्ड स्टूडेंट्स के जो लिस्ट है उसमें आ सकते हैं, लेकिन आपको आज ही अपना प्लान बनाना होगा, आपको इन बुक्स को लेकर आना होगा और पढ़ाई अगर आप आज से शुरू करें तो आपको आठ आठ नौ नौ घंटे पढ़ने का जरूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ दिन में चार घंटे निकाल कर भी पढ़ाई कर लेंगे तो भी आप एसएससी जीडी का एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे। जी हां दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है कि अगर आज आपने कोई अलग सपना देखा है तो आपको मेहनत भी और दिनों से अलग करनी होगी और उसे अलग करनी होगी, क्योंकि अगर आपका सपना नया है तो मेहनत भी कुछ अलग तरीके से कुछ अलग होनी चाहिए, तभी आपका वो सपना पूरा होगा। अगर आप भी चाहते हैं कि जिस तरीके से आज आपके दोस्त के बदन पर वो वर्दी है, कल वो आपके बदन पर भी हो, तो आपको भी कुछ अलग कुछ हटके करना होगा और उसी चीज को, उसी प्लान को मैं लेकर आया हूं। लेकिन दोस्तों, मैंने कहा वीडियो देखने से कुछ नहीं होता, वीडियो हजारों स्टूडेंट देखते हैं और ऐसी वीडियोज पर व्यूज भी हजारों आते हैं, लाखों व्यूज आते हैं, लेकिन सिलेक्शन इन वीडियोज को देखकर अपनी जिंदगी में ठान कर पांच से दस स्टूडेंट ही ले पाते हैं। ये आप पर डिपेंड करेगा कि आप इस वीडियो की गहराई को समझते हैं या नहीं समझते हैं। चलो मैं सबसे पहले बात करता हूं एसएससी जीडी एग्जाम को लेकर। इसका नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है। अगर मैं मान लूं आने वाले दस से पंद्रह दिनों में, जो कि आज एक न्यूज के अनुसार फिर से इसको कैंसिल कर दिया गया है, आज आना चाहिए था अब तक, लेकिन फिर से इसको टाल दिया गया है। तो अगर आने वाले पंद्रह बीस दिनों के बाद ये आता है तो एक महीना आपको फॉर्म भरने का दिया जाएगा और उसके बाद कम से कम चार महीने आपके पास होंगे इस एग्जाम को कराने में, क्योंकि एसएससी के पहले भी कुछ एग्जाम पेंडिंग में है।
तो चार महीने हैं और चार महीनों में अगर आप डेली आज से भी पढ़ना स्टार्ट करें, आप कल से पढ़ना स्टार्ट कर दें, लेकिन कर तो दो, तो अगर आप चार घंटे मेहनत करें तो भी आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। किस तरीके से पढ़ना है, मैथ्स को डेढ़ घंटा पढ़ लो काफी है। कौन से सब्जेक्ट सिलेक्शन दिलाएंगे वो भी बताऊंगा इसी वीडियो में। रीजनिंग को तीस मिनट डेली पढ़ लो, कैसे पढ़ना है बताऊंगा। जीके एक घंटा पंद्रह मिनट पढ़ दोगे काफी रहेगा। अगर आप हिंदी या इंग्लिश में से, हिंदी या इंग्लिश आप किसी एक को अटेम्प्ट करोगे पेपर में, जिसको भी अटेम्प्ट करना है अपना अभी से चुन लो और उसको 45 मिनट डेली देना स्टार्ट करिएगा, तो आपको इतना काफी है इतनी देर इस एग्जाम को देने के लिए, और आपका एग्जाम 100% क्रैक होगा, इस बात की मेरी गारंटी है। सबसे पहले मैं बात करता हूं बुक्स के लिए, आप लोगों के पास कौन सी बुक्स होनी चाहिए, अगर नहीं है तो मार्केट से जल्दी से इन बुक्स को ले आओ, 100% आप लोगों की चीजें क्लियर होंगी। दोस्तों सबसे पहले मैं जीके की बात करूं और जीके की बात हो और वहां पर लूसेंट की बात ना हो तो आप समझ लीजिए कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। तो लूसेंट की बुक को कम से कम एग्जाम से पहले अगर आप डेली सिर्फ आठ से दस पेज पढ़ेंगे, सिर्फ आठ पेज, अगर आप डेली आठ से दस पेज पढ़ते हैं लूसेंट की बुक के, तो कम से कम अपने पेपर तक चार बार उस बुक को पढ़ डालेंगे। आठ से दस पेज, ज्यादा देर नहीं लगेगी आठ दस पेज पढ़ने को, ठीक है। एक घंटा पंद्रह मिनट दिया है, कम से कम चालीस पैंतालीस मिनट के अंदर आप डेली आठ पेज पढ़ सकते हैं उस बुक के। सिर्फ रीडिंग मारो, पहले पहले रीडिंग मारो, दूसरी बार रीडिंग मारो, ठीक है। तो जैसे ही रीडिंग मारते रहोगे बहुत सारी चीजें पता लगती रहेगी। एक कॉपी पेन हाथ में रखो, कोई चीज नोट करना है नोट करो, अंडरलाइन करना है अंडरलाइन करो, ठीक है। दूसरा, सिर्फ लूसेंट पढ़ने से काम नहीं चलेगा। बहुत सारे लोग सोचते हैं सिर्फ लूसेंट पढ़ने से नहीं, इसी के अलावा आपको एक किरण का या फिर आप बोल सकते हैं कोई भी ऐसी बुक जिसमें एसएससी के प्रीवियस पेपर हो, लेकिन 2016 के बाद के, चाहे वो एसएससी का हो, सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो, एमटीएस का हो या जीडी का हो, वे प्रीवियस पेपर ले आओ, ठीक है। किसी के किसी के भी किरण का हो या लूसेंट का हो, लेकिन प्रीवियस पेपर का एक बुक हो, ऑब्जेक्टिव बुक मिलेगा तुमको, ठीक है। ऑब्जेक्टिव लूसेंट के साथ उस बुक को लगाओ, टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज उसमें क्वेश्चंस होंगे, उनकी प्रैक्टिस करो, 100% जीके इंप्रूव होगा। लेकिन इसको कितना भी पढ़ो कम होता है। यहां पर मैं आपको श्योरिटी नहीं दे सकता कि आप जो पढ़ोगे वही मिलेगा, लेकिन अगर आप इसको पढ़ोगे तो मिलेगा जरूर, सेवेंटी टू एट्टी के आसपास आपको मिल जाएगा, पचास परसेंट तो आप इजीली कवर कर पाएंगे अगर आप लूसेंट सब्जेक्टिव भी पढ़ते हैं और उसके साथ किरण ऑब्जेक्टिव या फिर जो है लूसेंट ऑब्जेक्टिव लगा लेते हैं। चीजें समझ में आई? तो जीके के लिए आपके पास लूसेंट का बुक होना चाहिए। सब्जेक्टिव में घटना चक्र का भी हो सकता है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, लेकिन लूसेंट का बेस्ट है। उसके साथ कोई भी ऐसा बुक ले लो जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर हो 2016 के बाद में जो एसएससी में सवाल पूछे गए हैं, तो उस आपका काम बन जाएगा, ठीक है, चाहे वो लूसेंट का हो या किरण का हो। अब बात करें रीजनिंग की। दोस्तों रीजनिंग के लिए आपको कोई भी बुक लेने का जरूरत नहीं है।
रीजनिंग के लिए कोई भी प्रेफर बुक मत लो, सिंपल जाओ मार्केट में एक प्रैक्टिस सेट ढूंढ लो, वो अरिहंत का हो सकता है, किरण का हो सकता है, और उस प्रैक्टिस सेट के अंदर कोशिश करो तुम्हें 50 से 60 मिल जाए। हो सकता है 30 अरिहंत वाले ले लो, 30 उसमें ले लो, ठीक है, या फिर प्रीवियस पेपर ले लो, प्रैक्टिस सेट ले लो या प्रीवियस पेपर ले लो। यहां पर बेस्ट रहेगा प्रीवियस पेपर। आप जैसे प्रीवियस पेपर लोगे, जैसे मैं बोलता हूं एसएससी के जीडी है, एमटीएस है, तो वहां पर आपको 25-25 क्वेश्चन मिलेंगे हर सेट में। अगर 60-65 टेस्ट तुम सोल्व कर गए तो समझ लो रीजनिंग तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा और रीजनिंग तुम्हें पूरे में से पूरे मार्क्स देगा भी, ठीक है। रीजनिंग में सभी स्टूडेंट लगभग 25 में से 20 नंबर स्कोर कर लेता है। तुम्हें कोशिश करनी है ये 5 नंबर और लेकर आने की, क्योंकि रीजनिंग में 25 में से 20 हर कोई ले आएगा, लेकिन वे जो आखिरी के 5 है ना, उन पे तुम्हें थोड़ा मेहनत करना है। और इसी के लिए मैंने बोला कोई बुक का जरूरत नहीं है, प्रीवियस ईयर पेपर लाओ, आपको पता लगेगा आपके किस टॉपिक में मार्क्स कट रहे हैं। दोस्तों स्ट्रेटेजी नहीं है, प्लान है, पूरा पूरा प्लान है, ध्यान से सुन लो इसको, आज समझ लो, एग्जाम खुद क्रैक हो जाएगा। रीजनिंग का हर रोज 30 मिनट, मैंने 30 मिनट दिया है, जबकि तुम 15 मिनट में बना लोगे। 30 मिनट मैंने दिया, हर रोज एक टेस्ट लगाओ 30 मिनट, हर रोज की जगह हर तीसरे दिन अभी कर सकते हो, हर तीसरे दिन एक टेस्ट लगाओ रीजनिंग का, आपको पता लगेगा कि आपके मार्क्स कहां पर कटे, नंबर सीरीज में कटे हैं, ब्लड एंड रिलेशन वाले टॉपिक में कटे, डाइस में कटे या कैलेंडर वाले टॉपिक में कटे। फिर उन टॉपिक को प्रिपेयर करना, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट क्या करेगा, इससे तुम्हें पता लगेगा तुम्हारा किस टॉपिक में मार्क्स कटा है। अलग से रीजनिंग का कोई बुक लेने का जरूरत नहीं है, सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर का प्रैक्टिस सेट लगाओ या प्रैक्टिस सेट ले लो, उसी से आप लोगों का रीजनिंग प्रिपेयर हो जाएगा। जो टॉपिक बचे, यूट्यूब पर हजारों क्लासेस हैं, या फिर आप मेरा ही ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर मैंने रीजनिंग पढ़ाना स्टार्ट किया है, मैं वही टॉपिक करा रहा हूं जो आपको सबसे पहले चाहिए। जैसे मैंने अभी काउंटिंग ऑफ फिगर्स कराया, उसके बाद मैं नंबर सीरीज कराऊंगा, ताकि स्टूडेंट्स को वो टॉपिक करा सकूं जो सबसे पहले उनको जरूरत है, ठीक है। तो रीजनिंग के आप इस तरीके से तैयारी करिए। अब बात कर लेते हैं हिंदी या इंग्लिश। दोस्तों हिंदी या इंग्लिश के लिए, हिंदी के लिए मैं हमेशा एक ही बुक प्रेफर करता हूं और उस बुक का नाम है आदित्य पब्लिकेशन। आदित्य पब्लिकेशन का व्हाइट सा बुक आता है, उससे बेहतर बुक मार्केट में कोई नहीं है हिंदी का। अगर आप उस बुक को अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो बेस्ट रिजल्ट निकलेगा, आप उस बुक को ले लीजिएगा। और इंग्लिश की बात करूं तो नीतू सिंह का जो वॉल्यूम 1 है, ठीक है, वॉल्यूम 1 बुक उससे बेहतर नहीं है इंग्लिश में और हिंदी में। हिंदी का हमारा लगभग पूरा सिलेबस कंप्लीट है, आप जाइए दिनेश बालियान हिंदी क्लासेस देख सकते हैं, या मैंने खुद हिंदी पढ़ाया है, आप वहां से स्टार्ट करिए, free of cost classes available है प्लेलिस्ट के अंदर, ठीक है। All India Students Community मेरा दूसरा चैनल है, वहां पर जाओ, यूट्यूब पर सर्च करो ऑल इंडिया स्टूडेंट्स कम्युनिटी और प्लेलिस्ट में जाओगे तो सारी क्लासेस आपको मिल जाएगी हिंदी की और इंग्लिश। मैंने दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल के लिए इंग्लिश पढ़ाया था, 60 से 70 क्लासेस के पास अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, वहां से पढ़ लो, आपका इंग्लिश बहुत कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बुक्स मैंने बताई आपको, इंग्लिश के लिए मैंने बताया वॉल्यूम 1 नीतू सिंह का आता है प्लिंथ टू पैरामाउंट वॉल्यूम 1 या केडी कैंपस के नाम से आता है वॉल्यूम 1, वो ले लेना। हिंदी के लिए आदित्य पब्लिकेशन ले लेना, आदित्य पब्लिकेशन का व्हाइट सा बुक आता है, ठीक है, उसको ले लेना। रीजनिंग का कोई बुक लेने का जरूरत नहीं है। जीके का लिए मैंने बोला लूसेंट प्लस किरण या फिर लूसेंट प्लस लूसेंट लगा सकते हैं, Lucent subjective, Lucent objective. Previous year paper वाली लोगे किरण वाली या फिर कोई और जो मार्केट में अवेलेबल हो बेहतर रहेगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर से आपको पता लग जाएगा किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि थर्टी परसेंट क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। समझ में आया? आई थिंक आपके पास बुक का लिस्ट आ चुका। अब आपके मन में होगा सर मैथ्स का नहीं बताया। देखो दोस्तों, मैथ्स के लिए आपका अर्थमेटिक आएगा, ठीक है, एडवांस आना नहीं है। और इसी के लिए मैंने आप लोगों के लिए अपने ऐप पर all India students community app download करो, वहां पर एक बुक लॉन्च किया है, अभी पीडीएफ की फॉर्म में है, लेकिन आपके एग्जाम के हिसाब से बेस्ट बुक है अब तक का जितने भी मार्केट में अवेलेबल है, आप उस बुक को ले सकते हैं। अगर आप उस बुक को नहीं लेना चाहते, इसके अलावा आप आर एस अग्रवाल का बुक ले सकते हैं अर्थमेटिक, वहां से तैयारी करिए। आप लोगों की तैयारी करने के लिए मैंने दो बैच भी लॉन्च किए हैं, मैथ्स का और रीजनिंग का, वे दोनों भी ऐप पर अवेलेबल हैं। पढ़ना आपको है, दोनों का फीस हजार रुपए से भी कम है पूरे कोर्स का, रीजनिंग का और मैथ्स का मिला के, ठीक है। मैथ्स का जो बैच है वो सारथी बैच है, जो एसएससी के लिए स्पेशल है, एसएससी जीडी सारथी बैच, और रीजनिंग स्पेशल के नाम से आपको रीजनिंग का बैच मिल जाएगा, ठीक है। मैथ्स की बुक आपको मिल जाएगी मैथ्स प्रैक्टिस बुक के नाम से, वहां पर ऐप पर ही मैथ्स प्रैक्टिस बुक, लगभग ढाई हजार क्वेश्चन है, लगभग ढाई हजार क्वेश्चन मैंने वहां पर मैथ्स प्रैक्टिस बुक के अंदर डाले हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। और दूसरी चीज, दोनों का सॉल्यूशन मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश में उसका सॉल्यूशन अवेलेबल है, क्वेश्चन दोनों लैंग्वेज में है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, मैं उन क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करूंगा। तो एक ऐसी बुक जिसका वीडियो सॉल्यूशन भी आपको मिलता रहेगा। अभी तो सिर्फ सॉल्यूशन है, लेकिन वीडियो सॉल्यूशन पे भी मैंने काम कर दिया, तो आपका कोई डाउट नहीं बचेगा। एक तरीके से आपकी बुक नहीं होगी, वो भी कोर्स होगा जो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, पूरी बुक का वीडियो रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी आने वाले समय में, लेकिन अभी टाइम लगेगा उसके लिए। लेकिन क्वेश्चन आप लोगों के लिए आ चुके हैं, लेकिन अभी पीडीएफ फॉर्म में है, मार्केट में आने में दो से तीन महीना लगेगा, क्योंकि लॉकडाउन और कोरोना के चलते कुछ चीजें नहीं हो पाई। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, आपको all India students community app download करना है, वहां से अगर आप मैथ्स का कोर्स ले सकते हैं तो स्टोर सेक्शन से ले सकते हैं। बुक मैथ्स प्रैक्टिस बुक के नाम से स्टोर सेक्शन पर ही अवेलेबल है। प्ले स्टोर पे all India students community app download करो, वहां से अपनी तैयारी शुरू करो, ठीक है। देखो, चुनना आपको होगा कहां से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, सिलेक्शन लेना है कि नहीं लेना है। अब बहुत सारे लोग स्टूडेंट्स के मन में सवाल होता है प्रैक्टिस सेट कैसे लगाएं। दोस्तों अभी ये एग्जाम आसपास नहीं है, कम से कम चार महीने हैं, तो अभी हर सातवें दिन एक प्रैक्टिस सेट लगाओ, हर सातवें दिन, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर लगा सकते हो एसएससी जीडी का, एमटीएस का सोल्व कर लो, या फिर एसएससी सीएचएसएल का सोल्व कर लो, ठीक है। कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर लेके आओ या प्रैक्टिस सेट लेके आओ, उसको लगाओ।
चेक करो कितना स्कोर बन रहा है, कहां कहां पे मार्क्स कट रहे हैं, आपको टॉपिक पता लगेगा, उन टॉपिक को फिर कवर करो, ठीक है। प्रैक्टिस सेट लगाने का फायदा तब होता है जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो, लेकिन अभी आप कितने पानी में हैं ये जानने के लिए हर सातवें दिन अपना प्रैक्टिस सेट लगाइए, वंस इन अ वीक। पता करिए कौन से टॉपिक में आपके मार्क्स कट रहे हैं, मैथ्स में कहाँ कट रहे हैं, ठीक है, अगर रीजनिंग में कट रहे हैं तो कहाँ कटे, हिंदी में कहाँ कटे, इंग्लिश में कहाँ कटे, आपके जीके में कहाँ कट रहे हैं, तो फिर उसी तरीके से अपनी पढ़ाई को और धार दीजिए। क्लियर है? तो हर हफ्ते में एक टेस्ट लगाओ, अपने आप को पहचानो। दोस्तों आपको पता होता है कि अपनी कमजोरी क्या है, हर इंसान को पता है, और हमसे अच्छा हमें कौन जानता, हमारे माँ बाप भी हमसे अच्छा नहीं जानते। आपको पता है अगर आपका मैथ्स वीक है तो ये आपको पता है, आप दूसरे को दिखाते रहो, दूसरे को दिखाने का यहां पर कोई मौका ही नहीं है, दूसरे में बुराई निकालने की नहीं है, अपने अंदर की बुराई देखो, अपना अंदर सोचो कि आपके अंदर क्या कमियां हैं और अभी टाइम है उनको दूर कर लो। जैसे मैथ्स कमजोर है तो चार महीने आराम से मैथ्स में स्कोर किया जा सकता है। और दो ही सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आपके स्कोरिंग है, यहां पर आपको सिलेक्शन दिलाने में पूरी मदद करेंगे। वो कौन-कौन से हैं? वो है एक मैथ्स, एक है रीजनिंग। ये 50 नंबर ऐसे हैं जिसमें आप 45 प्लस लेकर आओगे, और मैंने दिल्ली पुलिस में 45 प्लस कहकर दिलाए भी हैं। मैंने उनको बोला था तुम्हारे 25 और 15, इन 40 में से मेरा टारगेट होगा 35 प्लस दिलाने का। जिन बच्चों ने मेरी मानी उनके आए हैं, आज सिलेक्शन है, अभी उनका फिजिकल होना बाकी है। तो आप भी सुनिए, सबसे ज्यादा ध्यान दीजिए मैथ्स और रीजनिंग पे। यहां पर आप स्कोर कर गए तो जीके में अगर आप लोगों को लगा कि पढ़ा हुआ नहीं आया, क्योंकि जीके कभी किसी का सगा नहीं हुआ, ये फैक्ट है, तो आप जो है यहां से कवर कर सकते हैं। हिंदी इंग्लिश में आप इतना कर ही जाएंगे कि आप कट ऑफ पार कर जाएं, ठीक है। तो आपको टारगेट करना होगा मैथ्स और रीजनिंग को, 50 में से 45 प्लस का यहां पर टारगेट रखना होगा। ज्यादा लेकर आए तो और ज्यादा अच्छा है, मेहनत यहां पर भी करनी है, ठीक है। आप ये देखिए आपका कौन सा सब्जेक्ट सबसे अच्छा है। जैसे अगर आपको लगता है कि आपका मैथ्स बहुत अच्छा है तो मैथ्स को थोड़ा टाइम कम दो, मैथ्स को एक घंटा दे दो, ये आधा घंटा उस सब्जेक्ट पर ले जाओ जो सब्जेक्ट आपका कमजोर है, समझ रहे हो ना। जैसे किसी का आप लोगों को लगता है कि मेरा जीके अच्छा है, सिर्फ मुझे रीडिंग रीडिंग करना है, तो वहां पर आपका 45 मिनट काम करके चल, काम चल जाएगा। इंग्लिश या हिंदी में से किसी को टाइम थोड़ा एक्स्ट्रा दे दो। तो अपने आप को पहचानो, अपने अंदर जो आप लोगों की काबिलियत है उसको पहचानो, आपके कौन से सब्जेक्ट वीक है, कौन से सब्जेक्ट पर करने मेहनत करने की जरूरत है, उन पर मेहनत करो। डेली अभी से मेहनत करना स्टार्ट करोगे, सिर्फ 4 घंटे पढ़ना पड़ेगा, जितना लेट होता जाएगा उतने ही घंटे आपके बढ़ते चले जाएंगे। नोटिफिकेशन नहीं आया है, एग्जाम कम से कम 4 से 5 महीने बाद होगा। अगर आज से भी ठान लो, यहां पर आपको जॉब जरूर मिल जाएगी, वर्दी आपके बदन पर जरूर लगेगी। और ऑल द वेरी बेस्ट. तैयारी करना चाहते हो मेरे साथ, आप लोगों को कैसा मैं पढ़ाता हूं, ये मेरा दूसरे चैनल पर जाइए, All India Students Community पर, वहां से डेमो क्लासेस मिल जाएगी, करंट अफेयर्स की क्लास मिल जाएगी अग्नि सीरीज के नाम से, सब कुछ मिल जाएगा। मेरा दूसरे चैनल पे जाओ, All India Students Community, वहां पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐप का लिंक डाल दिया है, बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं। बुक का कॉस्ट सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज है, मैथ्स प्रैक्टिस बुक के नाम से, और अपनी तैयारी शुरू करिए। कोर्स लेना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये में पूरा मैथ्स कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है। सारथी बैच से चल रहा है, आप लोगों को वीडियो तुरंत अवेलेबल हो जाएगी, बस आपको तुरंत तुरंत फटाफट अपने टॉपिक कंप्लीट कर लेने। हर सातवें दिन डाउट सेक्शन होता है, प्रैक्टिस टेस्ट मैं डेली लगाता हूं आप लोगों के लिए मैथ्स का। इससे बेहतर क्या हो सकता है? बस अब आप तैयारी शुरू तो करें, पहचानो तो सही कि आपके लिए कौन बना है कि जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा। अपने टीचर पर भरोसा रखो। आज तुम मेरे साथ हो, कल किसी और के साथ हो, या परसों किसी और के साथ होगे तो भटकते रह जाओगे, ये जॉब भी हाथ से निकल जाएगा। किसी एक के साथ रहो, लास्ट तक रहो, जैसे उसने बोला है वैसे तैयारी करो, सिलेक्शन जरूर मिलेगा, ठीक है। कोई डाउट हो किसी चीज से रिलेटेड कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नई चीजें लेकर, नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all.